हेलो फ्रेंड्स, मैं मनदीप स्वागत करती हूँ आप सभी का अपने चैनल पर। फ्रेंड्स, आज की इस वीडियो में 32 साइज़ का बैक नेक डिज़ाइन मैं आप लोगों के साथ शेयर करूँगी बोट नेक पर। तो ये डिज़ाइन मैं बोट नेक के अकॉर्डिंग बना रही हूँ, आप उसी के हिसाब से मेजरमेंट लीजिएगा अगर आप इस डिज़ाइन को अपने साइज़ के लिए बनाते हैं तो। बोट नेक का मेजरमेंट अगर आपको नहीं पता है तो इसका चार्ट मैंने चैनल पर अपलोड किया हुआ है, आप देखकर जान सकते हैं। तो चलिए कटिंग शुरू करते हैं। सबसे पहले टोटल लंबाई आपको लेनी है, तो टोटल लेंथ जितनी भी आपको रखनी है उसमें एक इंच मार्जिन का प्लस करके लीजिएगा। टोटल लेंथ मैंने रखी है चौदह इंच, तेरह इंच लेंथ मुझे इसकी तैयार रखनी है और साढ़े छः इंच हम लेंगे shoulder, six point five inch. Arm hole लेने हैं हमें साढ़े छः inch. Shoulder and arm hole रखे हैं मैंने साढ़े छः इंच यहाँ पर। इस तरीके से मार्किंग करनी है। अब यहाँ पर चेस्ट का चौथा भाग आप लीजिएगा। तो मैं बना रही हूँ बत्तीस साइज़ का, थर्टी टू साइज़ का, तो उसका फोर्थ पार्ट यहाँ पर होगा आठ इंच और डेढ़ इंच मैंने एक्स्ट्रा रखा है मार्जिन के लिए। इसके बाद लेना है कमर का मेजरमेंट। कमर छब्बीस इंच है, उसका चौथा भाग लिया है साढ़े छः इंच, डेढ़ इंच एक्स्ट्रा मार्जिन और एक इंच एक्स्ट्रा और लिया है मैंने कमर की प्लेट्स के लिए। तो देखिए मेरी मार्किंग यहाँ पर पूरी हो गई है। आर्म होल की गोलाई हमने कर लेनी है। इसके बाद हाफ इंच शोल्डर को डाउन रखना है। तो मैंने यहाँ पर शोल्डर डाउन कर दिया है और इसके बाद हमें इसे कट कर लेना है। अस्तर के ऊपर मैंने इसका कटिंग कर लिया है। अब लेना है गले का मेजरमेंट। गले की विड्थ रखी है मैंने साढ़े तीन इंच की, ऊपर से गले की लंबाई ली है मैंने तीन इंच और इस तरीके से हमें एक चौकोर बॉक्स बना लेना है। गला बनाने के बाद अब मैं नीचे का नेक ड्रॉ कर रही हूँ। तो यहाँ पर मैंने नीचे की तरफ आठ इंच पे मार्क किया है और इस तरीके से गले का डिज़ाइन बना लिया है। तो देखिए मैंने इसे थोड़ा छोटा करके बनाया है, आप बड़ा करके भी बना सकते हैं। डिज़ाइन को ड्रॉ कर लेने के बाद हमने इसे कट कर लेना है। गले की कटिंग मैंने कर ली है और इसके बाद हमें इसे मेन फैब्रिक पर रखकर कट कर लेना है। तो जो मेरा मेन फैब्रिक है उसमें साइड में प्लेन फैब्रिक दिया हुआ है, तो मैंने इसे कट कर लिया है। इसे हम बैक नेक डिज़ाइन में यूज़ कर लेंगे। इसके बाद मैंने यहाँ पर बैक पार्ट को रख लिया है और इस तरीके से इसे कट कर दिया है। अब लिया है मैंने पेपर पेस्टिंग। पेपर पेस्टिंग को डबल फोल्ड करते हुए नीचे की तरफ रख लेना है और यहाँ पर हमने एज it is गले की मार्किंग कर लेनी है। तो इस तरीके से देखिए मैंने यहाँ पर मार्किंग कर ली है। अगर आपके पास पेपर पेस्टिंग नहीं होता है तो सिंपल आप इसे सिलाई लगाकर पलट लीजिएगा। इसके बाद बाहर की तरफ एक इंच एक्स्ट्रा लेते हुए पेपर पेस्टिंग को आपको इसे कट कर लेना है।
ये देखिए, पेपर पेस्टिंग की कटिंग मैंने कर ली है और इसे मैं अस्तर वाले कपड़े पर ही अटैच कर रही हूँ। अगर आपका मेन फैब्रिक ट्रांसपेरेंट होता है या फिर पतला होता है तो आप अलग से अस्तर वाला कपड़ा लीजिएगा। तो मैंने इसे इसके ऊपर रख लिया है और अच्छे से हमें दोनों तरफ इसके पिन लगा देनी है। तो स्टिचिंग करते समय आप ध्यान रखिएगा कि पिन लगाते जाएं तो इसमें अच्छी फिनिशिंग आती है और जो फैब्रिक रहता है वो इधर उधर नहीं होता है। अब मैं यहाँ पर सिलाई लगा रही हूँ। आप पेपर पेस्टिंग को कपड़े के ऊपर पेस्ट भी कर सकते हैं, चिपका सकते हैं इसे प्रेस के साथ। और अगर सिलाई लगा रहे हैं तो सिलाई आपको दोनों तरफ लगानी है, इस तरफ भी और इस तरफ भी। तो यहाँ पर देखिए, पेपर पेस्टिंग के ऊपर मैंने सिलाई लगाकर इसे तैयार कर लिया है। इसके बाद बीच में से जो जितना भी एक्स्ट्रा पेपर पेस्टिंग है ये हम कट करके निकाल देंगे। ऊपर से नेक का पॉइंट मैंने कटिंग नहीं किया है, इसे मैं बाद में कट करूँगी। अब मैंने नीचे की तरफ मेन फैब्रिक सीधा करके रखा है और ऊपर से रखा है अस्तर वाले कपड़े को। पेस्टिंग वाले भाग को मैंने ऊपर की तरफ रखा हुआ है। दोनों तरफ अच्छे से पिन के साथ हमने इसे अटैच कर देना है और यहाँ पर सिलाई लगानी है। तो एक पैर का मार्जिन लेते हुए अच्छे से फिनिशिंग के साथ सिलाई लगा लेंगे। ये देखिए, मैंने यहाँ पर सिलाई लगा दी है और अच्छे से फिनिशिंग के साथ। इसके बाद देखिए, पूरे ही गले को हमने कट कर लेना है। तो यहाँ पर इस तरीके से पूरे नेक को कटिंग कर लेंगे। इसके बाद छोटे-छोटे कट हमने लगा लेने हैं पूरे ही नेक के ऊपर। कॉर्नर्स पे कट अच्छे से लगाएंगे। ये देखिए, मैंने यहाँ पर कट लगा दिए हैं और इसके बाद हमें इसे पलट लेना है। जो कॉर्नर है इसका वो अच्छे से हम बाहर की तरफ निकाल लेंगे। हल्का हल्का प्रेस करने पे कॉर्नर बाहर की तरफ आ जाएगा। तो आप कोई भी नोक वाली चीज़, पेंसिल या फिर कैंची की नोक से आप इसे प्रेस कीजिएगा तो जो कॉर्नर है वो बाहर की तरफ आ जाएगा आसानी से। अब इसे हमने हाथों से अच्छे से फिनिशिंग कर लेनी है। पूरे ही गले को फिनिशिंग यहाँ पर कर लेंगे अच्छे से इस तरीके से और ऊपर की तरफ हमने एक सिलाई लगा देनी है।
गले के ऊपर सिलाई लगाकर इसे पूरा कर लेंगे और यहाँ पर देखिए मैं इसका जो पॉइंट है ये बंद कर रही हूँ। आप यहाँ पर एक पट्टी लगा सकते हैं, डोरी लगा सकते हैं या लूप और बटन अटैच कर सकते हैं अपनी पसंद से। तो मैं यहाँ पर एक लटकन बनाकर लगाऊंगी, इसलिए मैंने इस पॉइंट को पक्का कर दिया है, बंद कर दिया है। इसके बाद हमने चारों तरफ सिलाई लगाकर एक्स्ट्रा फैब्रिक को कट करके निकाल देना है। इस तरीके से पूरे चारों तरफ सिलाई लगाएंगे। सभी तरफ से एक्स्ट्रा फैब्रिक को कट करके निकाल देना है अच्छे से। सेंटर में इसे सेंटर से एक छोटा कट लगाना है और कपड़े को फोल्ड करते हुए चार इंच की लंबाई में प्लेट्स अटैच करनी है। दोनों ही तरफ इसी तरीके से हम प्लेट्स लगा लेंगे और इसके बाद नीचे की तरफ कमर पट्टी अटैच करेंगे। ये देखिए मैंने यहाँ पर कमर पट्टी लगा ली है। नीचे से आधा इंच का मार्जिन लेते हुए पट्टी को अटैच करना है और एक सिलाई पट्टी को इस तरफ रखते हुए पट्टी के ऊपर लगा लेनी है। पट्टी को अंदर की तरफ फोल्ड कर लेंगे अच्छे से। तो देखिए मैंने यहाँ पर पट्टी को अंदर की तरफ फोल्ड कर दिया है और इसी के साथ मेरा ये बैक पार्ट बनके तैयार हो गया है। अब इसका डिज़ाइन मैं सिंपल फ्रिल के साथ बना रही हूँ। तो जो नीचे से पट साइड से जो पट्टी निकली थी इसे मैंने बीच में से कटिंग कर लिया है और इसे जोड़ लेंगे। जोड़ने के बाद मैं इसकी फ्रिल बना रही हूँ। पट्टी को देखिए हमें पहले डबल फोल्ड करते हुए सिलाई लगा लेनी है सीधी सीधी। सिलाई लगाने के बाद यहाँ पर देखिए मैं फिनिशिंग से फ्रिल बना रही हूँ। तो छोटी छोटी फ्रिल हमने इस तरीके से यहाँ पर बना लेनी है। तो पूरी ही पट्टी की फ्रिल मैंने बनाकर तैयार कर ली है। इसके बाद देखिए इसे गले के नीचे वाले पार्ट पर लगाना है। आप चाहें तो पूरे नेक पर लगा सकते हैं। तो मैं यहाँ पर सिर्फ नीचे नीचे वाले पार्ट पर इसे लगा रही हूँ। ये देखिए पूरा हमने एक जैसा इसे अटैच कर लेना है नीचे की तरफ से।
एक्स्ट्रा फ्रिल को कट करके निकाल देंगे। तो ये फ्रिल मैंने यहाँ पर लगा ली है। अब देखिए मैं यहाँ पर डिज़ाइन बना रही हूँ। ले ये जो डिज़ाइन बनाई है इसके ऊपर मैं लेस अटैच कर रही हूँ। आप चाहें तो इसे सिंपल भी रख सकती हैं या लेस लगाकर इसे डेकोरेट कर सकते हैं। तो देखिए मैंने यहाँ पर लेस ली है और लेस को गले के शेप के अकॉर्डिंग हमने अटैच करना है। ये देखिए यहाँ पर एक प्लेट्स डाल देंगे ताकि गले का जो शेप है वो अच्छे से दिखे। गले के शेप के अकॉर्डिंग हमने पूरे नेक पे लेस को अटैच कर लेना है अच्छे से। ये देखिए मैंने यहाँ पर लेस लगा ली है। लेस के दूसरे कॉर्नर पर भी सिलाई लगा लेंगे। यहाँ पर देखिए मैंने एक ब्लाउज़ में लगाने वाली लटकन ली है और लटकन को इस तरीके से इसके अंदर से निकाल लेंगे। ये देखिए आपको टक करने की ज़रूरत नहीं है, ऑटोमेटिकली अटैच हो जाएगी। और यहाँ पर मैंने एक फैंसी बटन अटैच कर दिया है। इसी के साथ मेरा आज का ये नेक डिज़ाइन बन करके तैयार हो गया है। तो फ्रेंड्स आपको आज का ये डिज़ाइन कैसा लगा है मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। वीडियो को लाइक शेयर ज़रूर कीजिएगा। चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। धन्यवाद।